जय हिंद दोस्तों, सभी को जोहार। मैं सब इंस्पेक्टर KP Singh आप सबों का Study4Goals पे स्वागत करेंगे। चलिए आज Mix Question करते हैं हम लोग सचिवालय से रिलेटेड। पता नहीं एग्ज़ाम किस डेट को हो, लेकिन हम लोग को तो, को तो तैयारी करना है, तो हम लोग तैयारी रखेंगे। आज फिर चलेंगे, आज फिर उठेंगे, खुद को जिताने के लिए फिर आगे बढ़ेंगे हम लोग, ठीक है। तो इसमें क्या है, हम लोग सचिवालय का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं, पूरे होल सिलेबस से, याद रखिएगा, पूरे होल सिलेबस से देखने वाले हैं। <clears throat> याद रखिएगा दोस्तों, टेलीग्राम में नागपुरी का क्विज कराया जाता है, तो टेलीग्राम चैनल से जुड़ना आप सबों के लिए बहुत ज़रूरी है। साथ ही Study4Goals ऐप जिन्होंने इंस्टॉल नहीं की है, जाकर के आप क्या है प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हैं, गूगल प्ले से कर सकते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन, गुरुजी बोलाबे तो उ आवी, कौन काल कर उदाहरण के? टेंस, टेंस जो काल आप लोगों को हम बताए हैं, तो याद रखिएगा नगर पालिका में दो पूछ चुका है, इसमें दो से तीन क्वेश्चन कंफर्म एकदम कहीं नहीं जाएगा। और इसमें जो ये हेतु हेतु मद है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बराबर क्वेश्चन पूछा जाता है। तो जिससे क्वेश्चन पूछा जाता है फोकस आपकी उस पर रहनी चाहिए। क्यों? क्योंकि हम लोग अब एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स पे हाईलाइट कर रहे हैं, एक तरह से दिमाग की कसरत करा रहे हैं आप लोगों का होल सिलेबस का। तो गुरुजी बुलावे तो वो आवी कौन काल का उदाहरण है? तब भविष्य, ये हेतु हेतु में भविष्य काल का उदाहरण है, ठीक है। जो किसी दूसरे एक्शन, कोई एक्शन जो हो रहा है वो किसी दूसरे पे डिपेंड करेगा तो वो हेतु हेतु मत भविष्य काल कहलाता है। जैसे गुरुजी बुलावे, गुरुजी बुलाएंगे तो वो आएगी, नहीं बुलाएंगे तो नहीं आएगी, तो ये क्या हो जाएगा, हेतु हेतु मत भविष्य काल। अगला क्वेश्चन, नागपुरी संस्कृति कर कौन तरह कर गीत बगैर ताल कर गाल जाएला? बोल रहा है नागपुरी संस्कृति का कौन सा गीत है जो बिना ताल का गाया जाता है? उदासी, पावस, अंगनई, बंगला झूमर, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, उदासी भी पढ़े होंगे, पावस भी पढ़े होंगे, अंगनई भी पढ़े होंगे, लेकिन ये क्या है, बिना ताल का कौन सा गाया जाता है? तो याद रखिएगा ये उदासी गीत है। उदासी गीत जो आप देख रहे हैं ये बिना ताल का, बिना, अ, राग का, बिना, बिना ताल का गाया जाता है, मतलब बिना बाजा वजा का यह गीत जो है गाया जाता है। अगला क्वेश्चन, बिरसा मुंडा द्वारा कौन बाजा के बजाय कर जानकारी मिले-, मिलेला? ध्यान दीजिएगा क्या है, कुछ मिसलेनियस क्वेश्चन भी आपको, कुछ मिसलेनियस क्वेश्चन भी आपको देखने को मिलेंगे वो नागपुरी से हट करके। जैसे देखिए बिरसा मुंडा द्वारा क्या बाजा बजाया था, बजाया जाता है, तो ये बिरसा मुंडा क्या झारखंड के धरोहर हैं, जो क्या कहते हैं, आप लोग बहुत कुछ पढ़ चुके होंगे, जीएस में भी इनसे क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये पेपर टू प्लस पेपर थ्री दोनों के लिए इंपॉर्टेंट। तो इस तरह से क्वेश्चन कभी कभी पूछ लिया जाता है, ठीक है। जगन्नाथ मंदिर का स्थापना कब हुआ, रजरप्पा के छिन्नमस्तिका मंदिर, ठीक है, जो भी झारखंड में फेमस हैं, देवघर मंदिर के बारे में। तो बिरसा मुंडा द्वारा कौन बाजा का प्रयोग किया गया था? टुहिला, ढांग, ढोल, देवल सब। आप लोग कमेंट में आंसर कीजिएगा, राइट आंसर is टुहिला, ठीक है। बिरसा मुंडा द्वारा टुहिला बाजा का प्रयोग करते थे, टुहिला ही ये बजाते थे।
अगला क्वेश्चन, झारखंड सरकार बटले आजीवन उपलब्धि पुरस्कार डॉक्टर वीपी केसरी के कहिया मिल रहे? झारखंड सरकार को आजीवन उपलब्धि पुरस्कार वीपी, झारखंड सरकार से आजीवन उपलब्धि पुरस्कार वीपी केसरी को कहिया मिल रहा है? तो वीपी केसरी को आजीवन उपलब्धि पुरस्कार कब मिला झारखंड सरकार से? 2011-12 में, 10-11 में, 8-9 में, 2005-6 में। कवि परिचय से लिया गया है। इस तरह का क्या है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। वीपी केसरी वैसे भी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन क्या है, दिमाग से निकल जाते हैं डेट जब पूछ लिया जाता है। ध्यान दीजिएगा, आजीवन उपलब्धि पुरस्कार बहुत इंपॉर्टेंट पुरस्कार है। किनको मिला है? वीपी केसरी को। कब मिला है? 10, 11, 11, 12, 8, 9, 5, 6। तो ध्यान दीजिएगा 2011-12 में आपका क्या है, आजीवन पुरस्कार मिला है। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। कौन प्रेस से नहन गीत का संग्रह उलाहना छपलक? देखिए उलाहना, उलाहना जो है ये गीत संग्रह है। गीत संग्रह उस जगह क्या है, इससे भी पूछ सकता है गीत संग्रह एक में से कौन आए, तो उलाहना क्या है, गीत संग्रह है। और कौन सा प्रेस से छपा है? हितैषी कार्यालय चाईबासा, जोहार प्रेस रांची, बंगला प्रेस रांची। यहाँ चौथा है आदिवासी, आदिवासी थोड़ा सा मिट गया, आदिवासी प्रेस रांची। ध्यान दीजिएगा। हाँ, तो ये कहाँ से छपा है? तो क्या दीजिएगा, बंगला प्रेस रांची से आपका क्या है, हितैषी उलाहना छपा है। वो उलाहना जो गीत संग्रह कहाँ से छपा है? बंगला प्रेस रांची से। ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, विविध प्रश्न में आते हैं ये सब। अगला क्वेश्चन, 1857 जमा होलें एके ठन, रणभेरी फुकलें हुंकारी, पनिष्टंकर प्रलंकारी। कविता में झारखंड कर कौन शहीद मन कर बारे में कहल जाए? इस जो कविता में इसमें किस शहीद के बारे में कहा गया है? वीर बुद्धू भगत मन कर बारे में, बिरसा मुंडा मन के बारे में, सिद्धू कान्हू के मन के बारे में, ठाकुर विश्वनाथ शादी मन के बारे में। तो याद रखिएगा 1857 जमा होले एके ठन, रणभेरी फुकलें हुंकारी, पनिष्टंकर प्रलंकारी, ये ठाकुर विश्वनाथ शाही के बारे में कहा गया है, ठीक है। इस प्रकार के भी देखिए, क्योंकि नगर पालिका में एकदम भरमार था इस प्रकार के प्रश्नों का कि ये लाइन उठा करके किस कविता से दिया गया है। ई बात मंगरू के के कहलक, अंगना में छिटलें ढेर कौआ उतरबें, ठीक है, अंगना में छिटलें ढेर कौआ उतरबें, एक बहुत बढ़िया लाइन कहा गया है, एक तरह से व्यंग था सेंटेंस में। कर्मचारी बोलता है, सोराई बूढ़ा बोलता है, देमन बोलता है, मंगरू कर नानी बोलता है। मंगरू के कौन कहा ये कथन? तो याद रखिएगा, तो इस आराम से इसको पकड़ सकते हैं अगर कहानी पढ़े होंगे तो आप लोग। तो मंगरू को क्या है, वहाँ का जो जो सेठ टाइप से जो रहते हैं, देमन, कौन है? देमन। देमन जो है शोषण करते हैं, बाद में ये लोग क्या है फंसा करके ये लोग को बखरी से निकाल भी देते हैं। तो याद रखिएगा, अंगना में छिटले ढेर कौआ उतर पे कहने मतलब क्या है, अगर तुमको जब उसकी नानी डेथ कर जाती है मंगरू की, तब बोलता है कि तुमको जो है छागर ये सब जो है बकरा बकरी जा कर के चराओ, उसके बदले में खाना देंगे, और अगर नहीं करना है तो अगर अभी हम खाना बद किसी को दे देंगे चराने के लिए तो बहुत कोई तैयार हो जाएगा। तो यही अर्थ है इसका, अंगना में छिटले ढेर कौआ उतर पे देवमन ओहदार, ठीक है, देवमन ओहदार बोलते हैं।
अगला क्वेश्चन, रतिया के कै बरिस कर सजा जज सुना लगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। रतिया को कितना बरस का सजा जज द्वारा सुनाया गया, ये सब क्या है, एकदम डाटा है। डाटा क्या है, कभी कभार दिमाग से निकल जाता है, इसलिए डाटा से ज़्यादा क्वेश्चन इस बार लिया गया है। छः, पाँच, सात, चार, तो याद रखिएगा रतिया को जज के द्वारा सात साल का सजा सुना गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन, सदानी, देखिए क्या है कि एक तरह से आप लोग जितने भी देख रहे हैं इसको आंसर जरूर कमेंट में आप लोग कीजिएगा, आंसर कमेंट में कीजिएगा तो पता चलते रहता है कि आपकी तैयारी किस प्रकार है। अब मेरे आंसर बताने से पहले आपको आंसर करना है, एक पूरा क्विक रिवीजन हो जाएगा होल सिलेबस का, फिर आप पुनः अपने स्टडी पे जाके लग सकते हैं। इसलिए क्या है कि ये वीडियो थोड़ा शॉर्ट होता है ताकि आपका समय का ध्यान रखा गया है, ताकि ज़्यादा समय आपका किल ना हो। अगला क्वेश्चन, सदानी अंग्रेजी शब्दकोश कर संकलन के तैयार कर रहे हैं। सदानी अंग्रेजी शब्दकोश, सदानी अंग्रेजी शब्दकोश का संकलन किसके द्वारा तैयार किया गया? बुकआउट, व्हीटली, नवरंगी, हेनरिक फ्लोर, ठीक है। तो बताइए सदानी अंग्रेजी शब्दकोश का संकलन किसके द्वारा तैयार किया गया है? तो फादर पीटर शांति नवरंगी। क्या बोलिएगा? फादर पीटर शांति नवरंगी द्वारा ये तैयार किया गया था, ठीक है, आंसर डी। तो इस प्रकार के क्वेश्चन को याद रखिएगा, बुक से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। भारतीय प्रशासनिक अधिकारी के रूप में केकर नाम नागपुरी साहित्य से जुड़ल है? वीवीआई क्वेश्चन है। क्या है? भारतीय प्रशासनिक अधिकारी के रूप में किसका नाम नागपुरी साहित्य से जुड़ल है? द्वारकानाथ सिन्हा, चिंटू नायक, राजीव कुमार, कृष्ण प्रसाद साहू कलाधर। तो याद रखिएगा भारतीय प्रशासनिक अधिकारी के रूप में जो साहित्यकार हैं वो नागपुरी साहित्यकार कौन है? द्वारिकानाथ सिन्हा। ये भारतीय प्रशासनिक अधिकारी के रूप में भी काम कर चुके हैं और ये साहित्यकार भी हैं, ठीक है। तो द्वारिकानाथ सिन्हा जो हैं एकमात्र ऐसे साहित्यकार हैं जो प्रशासनिक सेवा से जुड़े हैं, भारत के प्रशासनिक अधिकारी भी रह चुके हैं। अगला क्वेश्चन, तोर बेतरा, तोर बेतरा कविता में कौन आभूषण कर चर्चा है? ठीक है, बहुत बढ़िया से इसको बताया गया था मेरे द्वारा। खोंगसो, हंसली, कंगना, शोभे। चलिए बताइए तोर बेतरा कविता में किस आभूषण का जिक्र है? तो तोर बेतरा में खोंगसो का भी जिक्र है, हंसली का भी जिक्र है, कंगना का भी जिक्र है, देवल शोभे का जिक्र है, ठीक है, सारा चीज़ का जिक्र है। तो कंप्लीट पढ़ना बहुत ज़रूरी है। जो क्वेश्चन आपसे गलत हो रहे हैं, जिसको आपको लग रहा है कि नहीं मेरा आंसर कुछ और था, सर कुछ और बताए, तो जाकर के एक बार फिर से रिवीजन कर लीजिएगा। गलती की गुंजाइश अब नहीं के बराबर होनी चाहिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन, केकर रूप धैर्य के बोलायक आह्वान, बोले का आह्वान नागपुर भाईमन कविता में कवि कह रहे हैं। किसका रूप को धर करके आह्वान करने का बात किया गया गया है किस कविता में? नागपुर भाईमन में। गांधी जी, बिरसा मुंडा, विश्वनाथ शोभे। किसका रूप धर करके आह्वान करने बोल रहा है? तो ठाकुर विश्वनाथ शाही का रूप जो है धर करके आह्वान करने का बात किया गया है। क्यों? क्योंकि इनसे क्या है, अंग्रेज थर थर कांपते थे, ठीक है, जब इनका तलवार चलता था। तो ध्यान रखिएगा नागपुर भाईमन में विश्वनाथ का रूप धर करके आह्वान किया गया कि विश्व का रूप का, विश्वनाथ रूप का धारण करके जो है आगे बढ़िए, चीज़ों को लेकर के चलिए, ठीक है।
अगला क्वेश्चन, सुख दुख की भाव, सुख दुख की भाववेशमयी अवस्था का विशेषकर गिने चुने शब्दों में स्वर साधना के उपयुक्त चित्रण कर देना ही गीत है। कितना बढ़िया लाइन है। सुख दुख की भाववेशमयी अवस्था, सुख दुख की जो भावपूर्ण अवस्था है उसको किसी भी गिने चुने शब्द में स्वर साधना के रूप में पेश करना ही क्या है, गीत है। ये प्रस्तुत गीत कर परिभाषा, इसकी परिभाषा कौन दिए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट और VVI कर लीजिएगा। इस प्रकार के कथन, कथन किसके द्वारा दिया गया है, पूछता है बराबर। हाँ, लोकगीत में तो पूछेगा ही पूछेगा लोकगीत में, तो ध्यान रखने की आवश्यकता है, दिमाग से निकलने नहीं पाए। महादेवी वर्मा, शकुंतला मिश्र, डॉक्टर कुमारी वसंती, यशोदा देवी। तो क्या इसका आंसर हो जाएगा, बताइए आप लोग कमेंट में आंसर कीजिएगा। Answer, right answer is Mahadevi Verma. Mahadevi Verma द्वारा ही किया गया कि सुख दुख की जो भावपूर्ण जो अवस्था है उसको शब्दों में अगर पिरो दें, राग में अगर पिरो दें, स्वर साधना के रूप में ले आएँ, तो वही हमारी क्या है, गीत है। अगला क्वेश्चन, बच्छर 1911 में बम्बई से छपे वाला काव्य संग्रह कौन है? बम्बई से कौन सा काव्य संग्रह छपा था 1911 में? ध्यान रखिएगा। फाग शतक, नागपुरी फाग शतक, नागपुरी शतक, रामायणी सीतायन। देखिए चारों बुक इंपॉर्टेंट है, बताइए कौन सा बुक जो है 1911 में बम्बई से छपा था? तो ध्यान दीजिएगा नागपुरी फाग शतक। नागपुरी फाग शतक क्या है, 1911 में बम्बई से आपका छपा था, ठीक है। अगला क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन, जे दूसर पे डेंस, डेंस लगाए, जो दूसरे पर डेंस आरोप लगाता क्या है, डेसाहा, दोष लगाए वाला, आरोप मढ़े वाला, इनमें से कोई नहीं। बताइए। देखिए तीनों ऑप्शन कंफ्यूज करने वाले, देखते हैं आप क्या आंसर कीजिएगा। आंसर में कमेंट में आंसर कीजिए, फिर इसके बाद आते हैं इसका हम आंसर आपको बताते हैं, तब तक आप आंसर कीजिए, ठीक है। देखिए आंसर किया हुआ यहाँ पे, याद रखिएगा दोस्तों नागपुरी से जुड़ना बहुत जरूरी है। 25 फुल लेंथ टेस्ट जो नहीं जुड़े हैं यहाँ से जरूर जुड़िए, बेहतर मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। क्वेश्चन रिपीटेशन आ रहे हैं, कंप्लीट नागपुरी कोर्स, कोर्स आने वाला, जहाँ कांस्टेबल हो या फिर फॉरेस्ट गार्ड हो या फिर दरोगा, इसके लिए नागपुरी कोर्स है, सभी को आप लोग जुड़िए। पेपर 3 बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। विगत वर्षों के प्रश्न पत्र, गणित एवं रीजनिंग का सॉल्यूशन भी आपको दिया जाएगा विशेषज्ञों द्वारा संकलित। तो पेपर 3 के टेस्ट से जुड़िए। देखिए 50 फुल लेंथ टेस्ट आपको दिया जा रहा है, जो कहीं भी किसी भी ऐप पे आपको किसी भी प्लेटफॉर्म पे नहीं मिलने वाला है। ध्यान दीजिएगा। झारखंड सामान्य ज्ञान 7500 प्रश्न, प्रश्न का महाअभ्यास, 40 झारखंड का जो क्वेश्चन है तो उसका 100 सेट्स मिलेंगे। 2000 प्रश्नों का महाअभ्यास करंट अफेयर सिर्फ 10 रुपया में, तो जरूर जुड़िए। चलिए आइए इसका आंसर बताते हैं, क्या हो जाएगा, ढेसाहा, जो दूसरे के ऊपर डैश मरता है वो ढेसाहा कहलाता है, ठीक है। आंसर भी यहाँ सब चीज़ है, आप जाकर के देख, देख सकते हैं। Thanks for watching, बने रहिए। एग्जाम आज ना कल होना ही है, वो डेट से नहीं घबराएं, अपनी तैयारी रखिए। अगर तैयारी कम है तो इस बीच अपने आप को और तैयार कर लीजिए, सुदृढ़ कर लीजिएगा, ठीक है। याद रखिएगा जो सिक्के भट्टी में तपते हैं वही बाजार में चलते हैं, तो भैया इस समय को आपको क्या है, यूटिलाइज कर लेना है और आगे बढ़ जाना है। Thanks for watching, सभी को जोहार, जय हिंद। बने रहिए Study4Goals पे, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और स्टडी पे फोकस्ड रहिए। मिलते हैं अगले क्लास में।